Hi friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको दिखाऊंगी रेस्टोरेंट स्टाइल पालक पनीर कैसे बनाते हैं। Let's get started. उसके लिए हम पहले यहाँ पर मैंने लिया है आधा ओनियन, ये बहुत बड़ा ओनियन था तो मैंने आधा लिया है, और आधा टोमेटो और एक ग्रीन चिल्ली, गार्लिक। अगर ये गार्लिक छोटा है तो ये आठ से दस पीसेस, नहीं तो बड़ा है तो दो से तीन ही चलेगा। तो उसके बाद हम ये गार्लिक को साइड पे रख देंगे। पहले हम ओनियन और टोमेटो को छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो ये पालक पनीर बहुत ही ट्रेडिशनल ऑथेंटिक रेसिपी है, लेकिन मैं आपको ये बताऊंगी कि कैसे हम काम जल्दी से कर सकते हैं, कैसे हम काम करते करते अपना टाइम सेव कर सकते हैं, ताकि हमें ज़्यादा देर तक किचन में टाइम निकालना ना पड़े और जल्दी से ऑथेंटिक डिश भी बन जाए। तो यहाँ पर मैंने देखिए, मैंने सिर्फ और ओनियन और टोमेटो कट करके रखा है और साथ में मैंने यहाँ पर पानी उबालने के लिए रखा है। या यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, उसमें आधा उसको भर के पानी डाल के उसको बॉईल करने के लिए रख दिया है। तब तक मैं यहाँ पर पालक को भी अच्छे से धो के रेडी रख लूँगी। जब तक ये पानी बॉईल होता रहेगा तब तक हम यहाँ पर दूसरे एक स्टोव में कढ़ाई रखेंगे और उसमें तीन से चार बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे और उसको गर्म होने के लिए रखेंगे। एक बार तेल अच्छे से गर्म हो जाए, हम उसमें मसाला डालेंगे, खड़े मसाले। एक मैंने यहाँ पर सिनेमन स्टिक डाला है, तो दालचीनी बोलते हैं, और एक छोटा सा तेज़पत्ता डाला है और तीन कार्डमम इलायची बोलते हैं इसको, वो डाला है, और तीन लौंग डाला है। और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक टीस्पून जीरा भी डाला है। और एक बार ये अच्छे से क्रैकल हो जाए जीरा तो उसमें हम चॉप किया हुआ ओनियन को भी डाल देंगे और इसको अच्छे से थोड़ा सा मिक्स करेंगे। जब तक ओनियन फ्राई हो रहा होगा, देखिए ये पानी बॉईल हो गया है अभी। यहाँ इसमें हम ये पालक के पत्तों को डाल के एक बार उसको ब्लांच कर लेंगे। ब्लांच करने का मतलब है इसको थोड़ा सा पकाना है, ज़्यादा नहीं, एक मिनट या दो मिनट के लिए इसको बस पानी में गर बॉईल किए हुए पानी में पालक को डाल के थोड़ा सा हल्का सा इसको सॉफ्ट करना है। एक बार ये देखिए एक एक उबाल आ गया, बस तब तक ही उसको ब्लांच करना है। उसके बाद इसको एक स्ट्रेनर में निकाल लेंगे पालक के पत्तों को। और ये पानी फेंकना नहीं है, इस पानी को हम रखेंगे। और ये यहाँ पर मैंने यहाँ एक कप ठंडा पानी डाल दिया है ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए पालक का, ताकि हम पालक के पेस्ट बना सकें। मैंने यहाँ पर एक मिक्सी जार में गार्लिक लिया है और उसमें एक ग्रीन चिली जो कट करके रखा, डाला, रखा था, वो डाला है और उसके बाद पालक के पत्तों को डाल के एक अच्छे से इसको पेस्ट बना लेंगे। पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि पालक जो हमने पानी डाला है उसी से ग्राइंड हो जाएगा। तो पालक के पेस्ट बना के रख लेंगे और साइड पे अभी ओनियन फ्राई हो गए हैं तो उसमें मैंने चॉप किया हुआ टोमेटो डाल दिया है। अब इस टोमेटो को थोड़ा कुक होने देंगे। ये थोड़ा सा कुक हो गया है अभी तो इसमें मैंने यहाँ पर डाला है आधा टीस्पून टर्मरिक पाउडर, हल्दी और एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। ये रोस्ट किया हुआ धनिया पाउडर और जीरा पाउडर है, ये मैं घर में ही बनाती हूँ। तो उसके बाद इसको थोड़ा सा ऑयल ऊज आउट होने तक इसको पकाएँगे धीमी आंच में। हम देखिए वो ऑयल अच्छे से थोड़ा सा साइड पे दिख दिखने लगा है। तो अब हम इसमें जो पेस्ट करके रखा था पालक का वो डाल देंगे और इसमें और कुछ नहीं डालना है। अब देख सकते हैं ये ग्रीन जो पालक का कलर है वो वैसे ही है। तो इस, इसको, इस ग्रीन कलर को बरकरार रखने के लिए हमें इसको पकाना है बिना लिड बंद किए, तभी ये ग्रीन अच्छा सा कलर रहता है। ये एक अच्छा टिप है आपको। अब हम इस पेस्ट को ऐसे ही पकाते रहेंगे पालक को अच्छे से, जब तक ये थोड़ा सा ग्रीनी टाइप हो जाता है तब तक। आप देख सकते हैं ये अच्छे से पक रहा है, तीन से चार मिनट लग गए इसको पकने में। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है एक कप गर्म पानी, कि ठंडा पानी बिल्कुल मत डालिएगा, और आधा चम्मच सॉल्ट डाल के इसको पकने देंगे। अब आप कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हो, अगर आपको ये थोड़ा सा थिक लगे फिर। और मैंने यहाँ पर आधा कप और गर्म पानी डाला है क्योंकि इसको थोड़ा पतला रहने देते हैं, क्योंकि इसको पकना बहुत ज़रूरी है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर पनीर लिया है, टू फिफ्टी ग्राम पनीर लेके मैंने साइड पे रख दिया है। अब इसको हम एक बार उबालने के लिए रखेंगे ताकि इसमें इसको ये फ्रीज़र में रहता है तो इसको थोड़ा सा उबाल के डालेंगे तो ये पनीर सॉफ्ट हो जाता है अच्छे से। तो इसके लिए मैंने जो पालक का जो ब्लांच किया हुआ पानी था उसी पानी को मैंने बॉईल किया है अभी। तो उसी में ये पनीर डाल के बस थोड़ा सा ये उबाल आ जाए तीन से चार मिनट तक, तो उसको उबाल लेंगे। और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पालक का भी पेस्ट भी ये अच्छे सा बॉईल हो रहा है। उसमें ये पनीर डाल देंगे। मैंने पानी निकाल दिया है पनीर का, तो उसके बाद मैंने यहाँ पर पनीर को उसमें डाल दिया है। ये थोड़ा सा भी ये पानी रहेगा पालक में तो ये अच्छे से पकेगा और गाढ़ा हो जाएगा।
तो जब जितना अच्छा ये पकेगा तो उसमें वो पनीर में वो उसका स्वाद आएगा। तो ये इसको मैंने कवर बंद नहीं किया है, इसीलिए आप देख सकते हैं ये अभी भी ग्रीनी है, ये अच्छे से पक गया है अभी। इसके लिए पाँच मिनट लग गए। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच किचन किंग मसाला। ये किचन किंग मसाला ऑप्शनल है। फिर उसके बाद हम इसको थोड़ा ग्रेवी थोड़ा थिक हो जाए तब तक उसको पकाएँगे। अब ये अच्छे से पक गया है। तो इसमें लास्ट में हम एक चौथाई चम्मच बटर डालेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको ये पालक का जो ये अच्छा सा सिल्कीनेस होता है वो इसमें बटर से आता है। तो ये रेडी हो गया आपका palak paneer. आप इसको सर्व कर सकते हो रोटी या राइस के साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं हाजिर होंगी, तब तक के लिए बाय बाय।